तो इस देश में तीन एक्सपेरिमेंट शुरू किए गए थे। पहला ये था कि कॉलेजियम सिस्टम लागू हुआ, दूसरा प्राइवेटाइजेशन था, और तीसरी बड़ी बात थी जो ईवीएम जो है उससे चुनाव को एक नई दिशा दी गई और उस पर ठप्पा लगाया गया। तो ये तीनों जो है देश के लिए खतरनाक है। विश्वविद्यालयों में दलित पिछड़े आदिवासियों की जो स्थिति है वो बद से बदतर होती जा रही है। मैं ओबीसी समाज के प्रश्न को उठाता हूं तो पिछले सात साल से मेरे प्रमोशन को रोक दिया गया। ये बात उन तक मैंने कई बार पहुंचाई, सांसदों के माध्यम से पहुंचाई। तो दिल्ली विश्वविद्यालय अगर दोषी है तो सरकार भी दोषी है, क्योंकि वो कार्रवाई नहीं कर रही है।
नमस्कार, मैं shambhu कुमार सिंह और आप देख रहे हैं National Dastak. मेरे साथ प्रोफेसर SURAJ MANDAL हैं, जो लगातार शोषित वंचित समाज के हक अधिकार के मुद्दे पर प्रखर तरीके से अपनी आवाज उठाते हैं। आज एक बड़ी खबर आई है। खबर यह है कि पिछले पाँच सालों में जो हाई कोर्ट में जजों की नियुक्ति हुई है छह सौ चार, उसमें चार सौ अंठावन अनरिजर्व जनरल कैटेगरी के जज हैं। और ये मैं नहीं कह रहा हूं, देश के कानून मंत्री अर्जुन राम मेघवाल जो शेड्यूल कास्ट कम्युनिटी से आते हैं, उन्होंने कहा है। कैसे देखते हैं आप इसे?
दो दिन पहले हैदराबाद में All India Backward Classes Students Association की मीटिंग थी।
हाँ।
डीएमके के सांसद पी विल्सन ने इस जवाब को, चूंकि उनको ये जवाब दिया गया था सदन में लिखित तौर पर, उन्होंने रखा था।
हाँ।
आपको मैं बता दूं कि सवर्ण समाज में भी एक विशेष समाज को उसमें से अधिकांश जजेस बनाए गए और तमाम दलित पिछड़ों को नहीं बनाया गया।
हाँ। हाँ। हाँ।
देश में हमेशा से प्रश्न उठता रहा है कि क्या उच्च जो जुडिशरी है, हायर जुडिशरी में, उसमें प्रतिनिधित्व कब मिलेगा।
हाँ।
और आपको मैं ये भी बता दूं कि जब नाइनटीन नाइंटी वन में मंडल कमीशन लागू हुआ था तो इस देश में तीन एक्सपेरिमेंट शुरू किए गए थे।
हम्म।
पहला ये था कि कॉलेजियम सिस्टम लागू हुआ, दूसरा प्राइवेटाइजेशन था, और तीसरी बड़ी बात थी जो ईवीएम जो है उससे चुनाव को एक नई दिशा दी गई और उस पर ठप्पा लगाया गया। संसद में संशोधन पास करके उसको एक तरह से मान लिया गया। तो ये तीनों जो है देश के लिए खतरनाक है, देश के बहुसंख्यक लोगों के लिए एक तरह से खतरा है। और आज जो आप बता रहे हैं आंकड़े, वो आंकड़े तो हम लोग देख ही रहे हैं इस पर लगातार।
तो ये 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 सारे सवाल अभी उठ रहा है, ये पहले भी ऐसी स्थिति थी।
नहीं, आपको मैं एक लेटर दूंगा। नाइन
कॉलेजियम सिस्टम कब आया, किसकी सरकार थी?
नाइनटीन वन में आया, नाइन्टी टू में जब पीवी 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 नरसिम्हा राव की सरकार थी, ठीक मंडल कमीशन के बाद कांग्रेस की सरकार थी।
नाइन्टी टू, नाइन्टी वन, हाँ हाँ, किसकी सरकार थी वो? कांग्रेस की सरकार थी ना। हाँ,
तो वो मैं क्या कह रहा हूं आपको, एक सवर्ण समाज अपने वर्चस्व को बनाए रखने के लिए जो मंडल कमीशन के कारण वो दूर तक देखते हैं, मंडल कमीशन आने वाला है या उस पर लागू जैसे होगा तो देश की बहुसंख्यक लोगों को प्रतिनिधित्व मिलेगा हर जगह, उसको रोकने के लिए उनका प्लान तैयार था और उसी प्लान का एक हिस्सा था कॉलेजियम सिस्टम।
हाँ। हम्म।
अभी जो कॉलेजियम सिस्टम में जो प्रश्न उठ रहा है उसमें हो रहा है कि जो सवर्ण
तो कभी गांधी फैमिली ने विरोध नहीं किया,
गांधी फैमिली तो कभी भी ऐसा नहीं, पहली बार वो अपनी गलती का एहसास करके कर्नाटक में जब राहुल गांधी ने भाषण दिया कि जिसकी जितनी संख्या भारी उसकी उतनी हिस्सेदारी, तो आप समझिए पहली बार कांग्रेस के मुंह से ये शब्द निकला और शायद कर्नाटक में जात और शायद कर्नाटक में उनके जीतने का ये एक महत्वपूर्ण कारण था।
जाति जनगणना भी।
ये
तो अब कैसे क्या करेंगे? कॉलेजियम सिस्टम तो रहेगा। जो वर्तमान में चीफ जस्टिस ऑफ इंडिया हैं, जिनको सबसे ज्यादा लोग कह रहे हैं कि बहुत स्ट्रिक्ट जज हैं, अच्छे हैं, ये खुद कह रहे हैं कि हम कॉलेजियम के पक्ष में हैं और कॉलेजियम सबसे बेस्ट प्रणाली है।
देखिए, देश में बहुत सारी समस्याएं हैं और उन समस्याओं का समाधान तब संभव है जब देश के बहुसंख्यक लोग ये इस बात को समझेंगे कि उनकी हित की रक्षा कौन और कैसे कर सकता है। आप बता रहे हैं, हम लोग को तो बहुत दुविधा है, दोनों बड़ी पार्टियां जो हैं उनमें ये सच्चाई है कि ख़ास तौर से दलित, पिछड़े और आदिवासी जो हैं और अल्पसंख्यक, उनके हितों को वहाँ एक तरह से बचाने वाला कोई नहीं।
डीवाई चंद्रचूड़ के पोते, ये बेटे हैं, उन्होंने एक किताब लिखी है सुप्रीम व्हिस्पर्स, उसमें उन्होंने कई सारे ऐसे कॉन्फ्लिक्ट की बात कही है जिसमें सवाल उठाया गया है कि ब्राह्मण जज ज़्यादा न्यायप्रिय नहीं होते क्योंकि वो रूढ़िवादी परंपरा से निकले होते हैं। ये मैं नहीं कह रहा हूँ, खुद सीजीआई के बेटे जो हैं, जो अभी जो सीजीआई हैं, उनके बेटे ने जो किताब लिखी है, डीवाई चंद्रचूड़ के जो बेटे ने किताब लिखी है सुप्रीम व्हिस्पर्स, उसमें इस तरह की कहानी बातों की चर्चा है।
ये चर्चा इसलिए है कि उन्होंने कोट किया है लगभग सौ साल पहले जो इंग्लिश ऑथर्स थे उनके वक्तव्य को उन्होंने कोट किया।
नहीं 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 नहीं, नेहरू के वक्त की बातें हैं।
मैं नहीं नहीं
सुप्रीम कोर्ट के जजों ने कहा कि ब्राह्मण जजों में न्यायप्रियता नहीं होती है। ये ये नेहरू के नेहरू बहुत प्रेफर करते थे ब्राह्मण जज को।
मैं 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 आपको दे दूंगा उसके पहले का जो मैं हिस्ट्री पढ़ाता हूँ इसलिए मैं आपको कभी भेज दूंगा।
हम्म हम्म
ये बात है, उसको दोबारा कहा गया होगा उन्नीस सौ सैंतालीस में, ये अलग बात है।
हम्म
लेकिन बड़ा प्रश्न क्या है shambhu जी, आज हम लोग चर्चा कर रहे हैं, अभी डॉक्टर रतन लाल जी थे अपने प्रेस कॉन्फ्रेंस में, विश्वविद्यालयों में दलित पिछड़े आदिवासियों की जो स्थिति है वो बद से बदतर होती जा रही है।
हम्म हम्म
कई सारे सुसाइड्स हो रहे हैं। इस देश में दो प्रमुख बड़े सुसाइड्स हुए जो चर्चित हुए, डॉक्टर पायल तडवी और रोहित वेमुला।
हम्म
इन दोनों के परिप्रेक्ष्य में सुप्रीम कोर्ट में इन दोनों जो सुसाइड करने वाले जो थे उनकी माताएं एक रिट फ़ाइल की है और यूजीसी पर एक नोटिस जारी हुआ है। आज वक्तव्य में हम लोगों ने यही कहा कि यही स्थिति कमोबेश दिल्ली विश्वविद्यालय में है। पूरे दिल्ली विश्वविद्यालय में प्रशासन में एक भी दलित, पिछड़ा, आदिवासी या अल्पसंख्यक नहीं है। सतहत्तर कॉलेज है, एक में भी प्रिंसिपल इन समाजों से नहीं है।
आंदोलन भी नहीं खड़ा हो रहा है,
बोलने वाले दो तीन लोग हैं।
पॉलिटिकल लीडरशिप का भी कोई सपोर्ट नहीं है, चाहे पार्टी कोई भी दलित बहुजन वाली पार्टी है।
आप बिल्कुल सही कह रहे हैं, पॉलिटिकल जाति जनगणना का एक ऐसा अहम प्रश्न है जिस पर पॉलिटिकल स्टैंड पॉलिटिकल पार्टीज को लेना चाहिए था।
अच्छा, अभी सुप्रीम कोर्ट में एक याचिका दायर हुई थी, उसमें कहा गया था कि जबलपुर का मामला था, मध्य प्रदेश में सत्ताईस परसेंट ओबीसी रिजर्वेशन का मामला चल रहा है।
जी।
लोकेंद्र गुर्जर ने एक याचिका दायर की कि भैया, जज से कहा कि सर हमें ना तो ओबीसी जज चाहिए ना सवर्ण जज चाहिए, हमें न्यूट्रल बेंच दीजिए जिसमें एससी एसटी या माइनॉरिटी के जज हों। उस पर जुर्माना पहले सुना दस लाख, फिर पता चला पाँच लाख, अब सुना पचास हजार का जुर्माना हो गया।
हम्म।
उसको कैसे देखते हैं?
ये एक तरह से अपमान करने का एक प्रयास है पूरे के पूरे ओबीसी समाज को, और इसका जवाब बहुत अच्छा दिया है ओबीसी समाज। आपको मैं बता दूं कि अभी तक मुझे लगता है कि पचास हज़ार रुपये जमा हो गए होंगे। सिर्फ ट्विटर पर जो चला है एक मूव, उसमें, और मैं भी उसमें एक योगदान अपना दिया हूँ, उसमें कहा गया था कि एक एक रुपया दें, लेकिन लोगों ने जो अपने हैसियत के हिसाब से और भी दिए हैं। लेकिन ये जो प्रचार हो रहा है ये दोनों खतरनाक है इस जुडिशियरी के लिए भी और इस सरकार के लिए भी।
प्रोफेसर रतन लाल के साथ जो हो रहा है, पहले उनकी गिरफ्तारी हुई, लोग, क्या ये, और अब उनका प्रमोशन रुक रहा है, क्या इसका सीधे सीधे,
मेरा भी प्रमोशन पिछले सात साल से रुका हुआ है।
तो क्या ये सब सीधे सत्ता के सह पर हो रहा है आप लोग को, या कॉलेज एडमिनिस्ट्रेशन को दोषी मानते हैं?
देखिए, इसमें दोनों बातें हैं। अगर कॉलेज एडमिनिस्ट्रेशन गड़बड़ कर रहा है तो रतन लाल जी तो कम से कम वाइस चांसलर और मिनिस्टर तक लिखे हैं। आज उन्होंने सुप्रीम कोर्ट के चीफ जस्टिस को ओपन लेटर लिखा है, तो इसका संज्ञान तो उन लोगों को लेना चाहिए। ओबीसी समाज के हमारे शिक्षा मंत्री हैं, मैं ओबीसी समाज के प्रश्न को उठाता हूं तो पिछले सात साल से मेरे प्रमोशन को रोक दिया गया। ये बात उन तक मैंने कई बार पहुंचाई, सांसदों के माध्यम से पहुंचाई। तो दिल्ली विश्वविद्यालय अगर दोषी है तो सरकार भी दोषी है, क्योंकि वो कार्रवाई नहीं कर रही है। अगर हम अपने समाज के मंत्री और प्रधानमंत्री से उम्मीद रखते हैं और वो अगर इस पर नहीं प्रतिक्रिया देते हैं तो हम क्या समझेंगे इसका?
अगला कदम क्या होगा आप लोगों का, क्या समाज से आप चाहते हैं?
पूरे के पूरे देश में ये स्थिति आ रही है कि जो दलित पिछड़े आदिवासी हैं उनको लग रहा है कि उनके साथ बहुत नाइंसाफ़ी हो रही है, और इस नाइंसाफ़ी की जिम्मेदारी कहीं ना कहीं केंद्र सरकार को वो मानते हैं, और इसका बहुत अहम प्रभाव 2024 के चुनाव में पड़ने वाला है। इसलिए मैं समझता हूं अगर सरकार सजग होगी और वो इसको न्यूट्रल करने की कोशिश करेगी तो कम से कम ऐसे शिकायतों को दूर करे तो एक दूसरा नैरेटिव भी देश के सामने आ सकता है, अभी तक नहीं आया है।
तो सोचिए कि लगातार हर जगह से यही खबर आ रही है कि दलित पिछड़े आदिवासियों के साथ महिलाएं को कपड़े उतारे जा रहे हैं, जो उनके आईएएस आईपीएस अधिकारी हैं उनका शोषण हो रहा है, प्रोफेसरों को पदोन्नति नहीं दी जा रही है, सुप्रीम कोर्ट हाई कोर्ट में एससी एसटी ओबीसी के जजेज नहीं भर्ती किए जा रहे हैं। अब नहीं बोलेंगे तो कब बोलेंगे, सोचिए आप। प्रतिक्रिया भी जरूर दीजिए। शुक्रिया सर हमसे बातचीत करने के लिए।
जय संविधान।
National Dastak की आपसे गुजारिश है कि अगर इसको बचाना चाहते हैं तो National Dastak को SUBSCRIBE करने के लिए रेड कलर के SUBSCRIBE बटन को दबाएं, फिर बेल आइकन की घंटी दबाएं। National Dastak को बचाने के लिए बहुत ज़रूरी है कि हर खबर को शेयर करें, लाइक करें, कमेंट जरूर करें।